भगवान के यहाँ कोई नियम, पाबंदी, ये सब नहीं है। बस मन का प्यार है हाँ है, फिर जो चाहे सो पहनाओ, जो चाहे सो खिलाओ, जो चाहे खेल कराओ। लीला जो लिखी है, धरे दस बीस लीला लिखी है भागवत में, लीला पीला क्या लिखेगा कोई? अरे एक एक क्षण में अनंत अवतारों की अनंत लीला हो रही है अनंत ब्रह्मांड में, कौन लिखेगा? जो मन में आए सो लीला कराओ, साफ चॉइस तुम्हारी पसंद के अनुसार। अब बताओ रूप ध्यान कितना सरल है, लीला ध्यान कितना सरल है। क्वेश्चन करेंगे, देखा नहीं तो कैसे ध्यान करें? बाप को तो देखा, माँ को देखा, बीबी को देखा, देखा हुआ ध्यान करना बड़ा कठिन है। आप आंख बंद करके और किसी दोस्त का ध्यान कीजिए, वैसे ही नाक बने, वैसे ही कान बने, वैसे ही आंख बने, नहीं बना सकते। सौ बार देखा है उसको और नहीं बना सकते। लेकिन भगवान के ध्यान में बड़ी सुविधा है। क्या है? जो चाहो वैसा रूप बना लो, तुम्हारी इच्छा। अरे तो भगवान का कोई रूप तो होगा। हाँ कोई होगा, होने दो। तुम जो रूप चाहो बना लो, भगवान उसको सही मान लेंगे। उन्होंने कृपा का कानून बनाया है कि मेरे अनंत रूप हैं, अनंत नाम रूपाय, मेरे नाम भी अनंत हैं, जो चाहे रख लो, और मेरे रूप भी अनंत हैं, जो चाहे रख लो। अरे यहां तक कि मनुष्य का रूप भगवान धारण करते हैं, किए हैं, लेकिन नरसिंह भी बन जाते हैं, मछली भी बन जाते हैं, कछुआ भी बन जाते हैं, अरे सुअर बन जाते हैं। इतना गंदा, इतना डर्टी जानवर सब बन चुके हैं, अवतार ले चुके हैं। जो आपको पसंद हो। जगन्नाथ जी की मूर्ति देखकर आपको अपना बेटा ज्यादा सुंदर लगता होगा, ये जगन्नाथ जी की मूर्ति ऐसी कैसे है?
लेकिन भगवान कहते हैं, तुम चाहे जैसा मान लो, हमारे दोनों हाथ कटे हैं या हाथ ही नहीं है, पैर ही नहीं है, हमारे नाक गायब है, हमारे कान गायब है, तो चाहे चाहे वैसा बना लो। हम सबको असली मान लेंगे और असली फल देंगे। बताओ कितनी रियायत है। अब किसी को मोटा आदमी पसंद है, किसी को पतला पसंद है, किसी को लंबा, किसी को ठिगना, किसी को काला, किसी को गोरा। तो अब एक रूप अगर भगवान रखे तो सबको वही बनाना पड़ेगा। भगवान कहते हैं, नहीं नहीं, <laughs> मेरे सब रूप है, जो चाहे सो बना लो। और जो चाहे कपड़ा पहना दो, काला, पीला, नीला, हाँ, सूट पहना दो, टाई लगा दो। अगर आज भगवान का अवतार हो किसी के घर में तो टाई लगा के प्राइमरी में पढ़ने जाएगा, कायदा है, वो तो पालन करना पड़ेगा। अब पीताम्बर पहन के तो कोई स्कूल में जाने नहीं देगा उसको, टीचर निकाल देगा। तो भगवान के यहाँ कोई नियम, पाबंदी ये सब नहीं है, बस मन का प्यार है, हाँ है, फिर जो चाहे सो पहनाओ, जो चाहे सो खिलाओ, जो चाहे खेल कराओ। लीला जो लिखी है, धैर्य दस बीस लीला लिखी है भागवत में, लीला फीला क्या लिखेगा कोई? अरे एक एक क्षण में अनंत अवतारों की अनंत लीला हो रही है अनंत ब्रह्मांड में, कौन लिखेगा? जो मन में आए सो लीला कराओ, साफ चॉइस तुम्हारी पसंद के अनुसार। अब बताओ रूप ध्यान कितना सरल है, लीला ध्यान कितना सरल है। सब कुछ हम लोगों पर छोड़ दिया भगवान ने। यद्यद्धिया तवुरुगाय विभावयन्ति तत्तद्वपु प्रणय से सदनुग्रहाय। तुम जैसा मान लो वैसे मैं बन जाऊंगा, और आनंद वही मिलेगा जो महापुरुषों को मिलता है। कोई कहे मेरा आइडिया तो बड़ा कमजोर होगा, उसका आइडिया तो बड़ा सुंदर होगा, उसने सुंदर भगवान बनाया होगा। नहीं नहीं, <laughs> देखो ये दिवाली के समय चीनी की मिठाइयाँ बिकती हैं, चीनी की, खाली चीनी की। चीनी का घोड़ा, चीनी का हाथी, चीनी का साहब, चीनी की मेम। कोई चीज़ खाओ, सब में वही मिठास होगी। तो रूप से मतलब नहीं है, वो चिदानंदमय देह तुम्हारी। भगवान का जो सच्चिदानंद घन रूप है, वो रस का है। वो हर एक में एक सा है। वो जो सुअर का अवतार है ना, अगर वो सुअर यहाँ आ जाए तो तुम्हारी क्या हैसियत है? ब्रह्मलीन परमहंस भी देख के पागल हो जाएगा। सुअर में इतना आकर्षण है। इसलिए वो तुम मत सोचो, वो सब काम भगवान का है और गुरु का है, वो सब करेंगे। तुम तो अपना जो तुमको पसंद हो, वो रूप बना लो, और जो उम्र पसंद है वो बना लो। वैसे शास्त्रों वेदों में सब कुछ लिखा है। त्वम स्त्री त्वम पुमान त्वम कुमार उतवा कुमारी त्वम जीर्णो दंडे न बंचसी। तुम स्त्री भी बन जाते हो, तुम पुरुष भी बन जाते हो, तुम कुंवारे भी बन जाते हो, तुम विवाहित भी बन जाते हो, सोलह हज़ार एक सौ आठ स्त्रियाँ। और तुम बूढ़े बनकर लठिया लेके भी चलते हो। किसी को ऐसे ही पसंद है भगवान, लठिया लेके आवे ऐसे हिलते हुए, वैसे आएँगे। कोई प्रॉब्लम थोड़ा ही है उनको रूप धारण करने में। <laughs> अरे वो तो संकल्प किया और हुआ। इसलिए सब प्रकार की छूट है। फिर बाकी काम वो अपना गुरु करेगा, भगवान करेंगे, जो तुमको लक्ष्य को दिलाना है, वो तुम अपनी साधना से नहीं प्राप्त कर सकते दिव्य प्रेम। नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साध्य कभू नय। गौरांग महाप्रभु ने कहा, श्री कृष्ण प्रेम नित्य सिद्ध है, वो साध्य नहीं है, किसी साधन से नहीं मिलता, साधन से अंतःकरण का बर्तन बनता है, वो तो गुरु कृपा से मिलेगा बाद में, अपने आप उसका कोई मूल्य नहीं हो सकता। मटेरियल संसार का, इंद्रिय मन बुद्धि का कोई तप, जग, ज्ञान कुछ भी ऐसा नहीं है साधन जो प्रेम दिला दे। प्रेम अलौकिक वस्तु है। अलौकिक वस्तु का मूल्य लौकिक सामान नहीं हो सकता। इसलिए वो तो कृपा से मिलेगा, वो अपने आप मिलेगा।
जैसे किसी संसारी सामान के बेचने वाला एजेंट ढूंढता रहता है ग्राहक, ऐसे महापुरुष ढूंढते रहते हैं कोई पात्र मिल जाए तो प्रेम दे दे। हमारा काम पात्र बनाना, तो रूप ध्यान परमावश्यक है। ऐसा सोचकर आप लोग उस पर विशेष ध्यान देते रहें।